बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen। आज मैंने किचन में बनी है chana chaat जो बहुत ही मज़े की बनती है। आप लोगों ने रेसिपी पूरी फॉलो करनी है, एंड तक देखना ताकि आपकी कोई भी चीज़ मिस ना हो। जब आप घर पे ट्राई करें तो आपकी चाट भी बिल्कुल बेहतरीन करके तैयार हो जाए। तो चलिए सबसे पहले थोड़ी सी सब्जियां काट लेते हैं। प्याज है मेरे पास मीडियम साइज़ का एक, इसे बारीक स्लाइस कर लेंगे इसके। तो जितनी बारीक प्याज हम चाट में डालते हैं उतनी ही मज़े की लगती है। इसी के साथ आधी गट्ठी मेरे पास हरा धनिया है, इसे काट लेते हैं। इसके साथ मेरे पास बारीक वाली हरी मिर्चें हैं दो, इसको बारीक बारीक काट लेते हैं। अगर घर में छोटे बच्चे हैं तो ये आप कम भी कर सकते हैं, बहुत तेज़ होती हैं ये। तो इसको बिल्कुल फाइनली चॉप कर लेंगे। इसी के साथ मेरे पास एक बड़े साइज़ का टमाटर है, ये रफली चॉप कर लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छे से हमारी सब्जियां कट रही हैं। अब मेरे पास है पुदीने के पत्ते जो कि हैं बारह से पंद्रह, इनको हाथ से तोड़ के हम शामिल करेंगे। इनको कभी भी छुरी से नहीं काटते, जब छुरी से हम काटते हैं तो ये काले पड़ जाते हैं, इसलिए जब भी किसी चीज़ में पुदीना शामिल करें तो इन्हें हाथ से तोड़ के ही इस्तेमाल करा करें। ये हो गया। अब हम बॉल, बड़े साइज़ का एक बॉल लेंगे, इसमें ढाई कप बॉयल किए हुए चने हैं मेरे पास, ये शामिल कर देंगे। इसी के साथ दो कप उबले हुए आलू है मेरे पास, ये शामिल कर देंगे। ये चने और आलू उबले हों तो आपके पास बहुत जल्दी चाट तैयार हो जाती है। इसी के साथ जो मैंने अभी सब्जियां काट के रखी थी थोड़ी सी, ये शामिल कर देते हैं और इन्हें अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए एक आलू हमारा थोड़ा सा बड़ा रह गया था, इसको चम्मच से मैंने तोड़ लिया है। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। ये बहुत मज़े की बनती है, बहुत कम टाइम में बन जाती है। आपके पास आलू और चने उबले हुए होने चाहिए। तो अच्छी तरह इसे किया मिक्स। अब इसमें मैं कुछ थोड़े से मसाले शामिल कर लेती हूँ। नमक है मेरे पास एक चाय का चम्मच, ये शामिल करेंगे। इसी के साथ रेड चिली फ्लेक्स एक टीस्पून ये शामिल कर लेंगे। इसी के साथ है एक टीस्पून चाट मसाला, एक से डेढ़ टीस्पून आप ले सकते हैं। अब इसी के साथ मैं इमली का गाढ़ा गाढ़ा सा पानी है मेरे पास, तो ये है तकरीबन आधी प्याली, आधा कप, ये शामिल कर लेंगे। इससे बहुत मज़े का टेस्ट आता है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप दो से ढाई टीस्पून लेमन जूस भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह करेंगे मिक्स। देखिए कितनी मज़े की हमारी चाट तैयार हो रही है। अच्छी तरह इसे मिक्स कर लें। ये हो गया। अब मैं लूँगी दही फुल्कियाँ तैयार कर लेंगे। दही है मेरे पास 500 ग्राम, जिसे मैंने फेंट के रखा हुआ है। अब इसमें डालेंगे एक चाय का चम्मच चाट मसाला, आधा चाय का चम्मच नमक, एक खाने का चम्मच चीनी। तो अब इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह। थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी दही लेंगे, इससे बहुत मज़े का टेस्ट आता है। तो अच्छी तरह मिक्स कर लें इसे। दही फुल्कियाँ वही मेरी पहले वाली चाट में जो रेसिपी दी हुई है मैंने, उसी तरीके से मैंने बनाई है। ये पहले से बना के रखी हुई थी। तो आप अगर देखना चाहें तो मेरी पहले वाली रेसिपी में से दही फुल्कियों की रेसिपी देख सकते हैं। चलिए अब इसमें मैं शामिल कर दूँगी दही फुल्कियाँ। अब इसे अच्छी से दही में डुबो देंगे। सारे को डिप कर दें ताकि कोई फुल्की नाराज़ ना हो कि मेरे ऊपर दही नहीं आई। ये देखिए कितनी अच्छी सी सारी डिप हो गई हैं। तो चलिए अब मैं एक प्लेट चाट बना के आपको तैयार करके दिखाती हूँ। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी दबाया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो देखिए सबसे पहले प्लेट में चने चाट जो बना के रखी है ये डालेंगे, इसके ऊपर दही फुल्की डाल देंगे। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में फैमिली में शेयर करें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। अब जो ग्रीन चटनी बना के रखी थी, नॉर्मली हरी धनिया, हरी मिर्च और नमक के साथ मैंने इसे ग्राइंड करके रखा, थोड़ा सा पानी डाल के ये शामिल कर देंगे दो से तीन खाने के चम्मच। अब ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला शामिल कर दूंगी मैं। इसी के साथ थोड़ी सी पापड़ी शामिल कर देंगे। बहुत मज़े की बनती है, आप लोगों ने भी ज़रूर ट्राई करनी है। तो ये देखिए प्लेट हमारी हो गई है तैयार। पापड़ी आप जितनी आपका दिल चाहे उतनी डालें खुली। तो ये देखिए माशाल्लाह से कितनी मज़े की बनी है, आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है इसे। तो चलिए आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी, मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।